गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome back to a new video। और आज की वीडियो में मैं आंसर करना चाहूँगा आपके मोस्ट कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चंस में से कुछ क्वेश्चंस का। सबसे मेन क्वेश्चन जो पूछा गया है वो ये है कि क्या 1 ईयर कोर्स हमारे लिए एनफ है PR लेने के लिए। उसके बाद काफ़ी लोगों ने ये क्वेश्चन पूछा है कि ये कोर्स हमारे लिए बेटर होगा या नहीं, हमारी स्टडी से रिलेटेड है कोर्स या नहीं, हम ये कोर्स पिक कर सकते हैं या नहीं, या ये कोर्स हमारे लिए आगे जाके कैसा रहेगा। तो इन सभी क्वेश्चंस के आंसर मैं इस वीडियो में करने जा रहा हूं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ Like, Share और कमेंट करके नीचे ज़रूर बताइएगा। तो मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। सबसे पहले तो आपके फर्स्ट क्वेश्चन पे मैं आता हूँ कि क्या हमारे लिए एक साल का कोर्स एनफ है या नहीं PR लेने के लिए। बहुत सारे लोगों का यही मैसेज आता है और वो मुझे सिर्फ दो चीज़ें बताते हैं। एक तो अपनी स्टडीज़ बता देते हैं, मास्टर्स या ग्रेजुएशन, और उसके साथ वो अपना एक्सपीरियंस बता देते हैं कि मेरे पास एक साल का एक्सपीरियंस है, 2 का या 5 का। तो इन दोनों फैक्टर्स के साथ कोई नहीं कैलकुलेट कर सकता कि आपके लिए एक साल का कोर्स एनफ होगा या नहीं। इसके लिए और काफ़ी फैक्टर्स पे डिपेंड करता है आपकी PR होना, जो कि आपका एज फैक्टर है, और सबसे मेन जो है वो आपकी आइल्स में स्कोर कैसा है या आप आइल्स में स्कोर कैसा ले सकते हैं, उसके ऊपर सबसे ज़्यादा डिपेंड करता है ये। तो ये दो फैक्टर्स मेन है जो कि बहुत सारे लोगों के द्वारा नहीं बताए जाते हैं। तो काफ़ी फैक्टर्स को मिला के ये आपका स्कोर बनता है। तो आप CRS score अपना ऑनलाइन खुद भी चेक कर सकते हैं। उसमें आप अपना एक साल की कैनेडियन स्टडी फिल करके, एक साल का एक्सपीरियंस फिल करके कैनेडियन, तो आप चेक कर सकते हैं कि आपके कितने पॉइंट बनते हैं। अगर आपको लगता है कि आप उतना आईएल्स स्कोर करके ये पॉइंट्स ले सकते हो तो आप एक साल का कोर्स पिक कर सकते हो। अगर आप कॉन्फिडेंट हो और कि आप स्कोर ले सकते हो अच्छा आईएल्स में, तो आप एक साल का कोर्स पिक कर सकते हो। अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते, अगर आपको लगता है कि आपके आईएल्स में बैंड थोड़े ठीक ठाक आने के चांसेस हैं और आपके पास मास्टर्स नहीं है, आपके पास सिर्फ बैचलर्स है, तो आप 2 साल का कोर्स पिक कर सकते हो। उसमें आपको वर्क परमिट जो है वो 3 साल का मिल जाएगा और 1 साल के कोर्स के साथ आपको वर्क परमिट जो है वो सिर्फ 1 साल का मिलता है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप वो 1 साल के कोर्स के बाद उस वर्क परमिट को एक्सटेंड करवा सकते हो अपने एम्प्लॉयर से LMI लेके, लेकिन अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते तो आप 2 साल का कोर्स पिक कर सकते हो, 16 महीने का कोर्स। यहाँ पे 8 मंथ की स्टडी 1 साल की कंसिडर होती है अकॉर्डिंग टू इमिग्रेशन रूल्स। तो आप 16 महीने की स्टडी पिक करके 3 साल का वर्क परमिट ले सकते हो। और ये कोर्सेज ज़रूरी नहीं कि आपको इंडिया से लेके ही आना है एक कोर्स। आप ये भी कर सकते हो कि आप एक कोर्स इंडिया से लेके आ जाओ 8 महीने का और नेक्स्ट कोर्स यहाँ पे आके आप पिक कर लो। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप ऐसा भी कर सकते हो कि आप फर्स्ट कोर्स के बाद, जब आपका फर्स्ट कोर्स ख़त्म होने वाला हो, आपका एक सेमेस्टर हो गया हो और सेकंड सेमेस्टर शुरू हो रहा हो, तो आप जॉब्स अप्लाई करना शुरू कर दें जो कि नॉक 0A या B की हो, नॉक 0A या B की हो, वो जॉब्स आप अप्लाई करना शुरू कर दें। मे बी अपने फील्ड में अप्लाई करना शुरू कर दें या आप अपने आउट ऑफ फील्ड भी जा सकते हैं। बस वो जॉब्स नॉक 0A या B में होनी चाहिए, ज़रूरी नहीं है कि वो आपकी फील्ड जॉब ही होनी चाहिए। तो ये आप ट्राई करना शुरू कर दें। अगर आपकी जॉब लग जाती है, सेकंड सेमेस्टर होते होते आपकी जॉब लग जाती है और आपको पता है कि आप अपना एक साल का एक्सपीरियंस कर लोगे और आपके पॉइंट्स बन जाएंगे, तो आपको सेकंड कोर्स पिक करने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर आप अप्लाई करते करते आपका फर्स्ट कोर्स ख़त्म होने पे आ गया है, आपको जॉब नहीं मिली है, तो आप सेकंड कोर्स पिक कर लो, तो आपको वर्क परमिट 3 साल का मिल जाएगा और आगे आपके पास एनफ टाइम होगा। तो मैं तो यही रेकमेंड करूँगा आपको कि आप इसी प्रोसेस से चलें, बाकी आप अपनी जजमेंट यूज़ कर सकते हैं। अब आते हैं आपके सेकंड क्वेश्चन के कि ये कोर्स हमारे लिए सूटेबल है या नहीं। तो इसके लिए आप मुझे अपने सब्जेक्ट्स एटलीस्ट मैसेज कर दीजिए Instagram पे। मैं Instagram अपना डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि मैं मैच करके देख सकूं कि आपके मैनेजमेंट के सब्जेक्ट्स हैं आपकी स्टडी में या नहीं, या मैं देख सकूं कि इस कोर्स से रिलेटेड आपके सब्जेक्ट्स हैं या नहीं, या आप अपने कंसल्टेंट से कंसल्ट कर सकते हैं कि वो आपके कौन से कोर्सेज है, कौन से सब्जेक्ट्स है जो वो कोर्स आपको दिलवा रहे हैं उससे मैच करते हैं। तो इस तरीके से प्रीवियस स्टडी जो है वो आपकी, जब आप कनाडा में आते हो, नई स्टडी से कुछ ना कुछ मैच करनी चाहिए वीज़ा चांसेस के लिए। यहाँ पे आके अगर आप सेकंड कोर्स पिक करते हो तो वो ज़रूरी नहीं है कि आपका किसी स्टडी से रिलेटेड हो, वो आप किसी भी तरीके का पिक कर सकते हो। लेकिन जब आप वहाँ से आते हो वीज़ा चांसेस के लिए आपकी स्टडीज़ थोड़ी सिमिलर होनी चाहिए। तो इसीलिए आप मुझे सब्जेक्ट्स अपने मैसेज कर दें। जब भी आप अपनी डिग्री मुझे मैसेज करते हैं कि हमने इस चीज़ में ग्रेजुएशन की है, तो आप अपने थोड़े सब्जेक्ट्स भी मेंशन कर दें ताकि मैं मिला के देख सकूं कि आपके लिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कोर्स है या नहीं, या कोई और कोर्स जो आप पिक करना चाहते हो वो आपकी स्टडी से सिमिलर है या नहीं। तो ये आप कर सकते हैं। उसके बाद मैं देख के बता सकता हूँ कि ये कोर्स आपके लिए अच्छी ऑप्शन रहेगी या नहीं। उसके बाद मैं पहले ही बता चुका हूँ पिछली वीडियो में भी कि आने वाले 2021 और 22 में बहुत सारी फाइल्स पिक होने वाली हैं, क्योंकि इन्होंने 2020 की मार्च में 12 लाख लोगों को PR देने का टारगेट रखा था कनाडा ने कि हम 12 लाख जो लोग हैं उनको PR देनी है हमें।
2020, 21 और 22 में। 2020 में ये करीब 2 लाख लोगों को ही PR दे पाए, तो अभी भी 10 लाख लोगों को PR देने का टारगेट इनका अभी बाकी है, जो कि अगर ये 5 लाख 21 में देते हैं और 5 लाख 22 में देते हैं PR लोगों को, तभी जाके इनका पूरा होगा। और उस टारगेट को पूरा करने के लिए इनको फाइल्स बहुत ज़्यादा पिक करनी पड़ेंगी, बहुत ज़्यादा। तो 2021 और 22 जो साल है वो गोल्डन रहने वाला है स्टूडेंट्स के लिए, या कोई भी अगर यहाँ पे आ रहा है तो उसके लिए PR के लिए अप्लाई करने के लिए ये 2 साल बहुत बेस्ट हैं। उसके बाद ये अपना आगे का टारगेट निकालेंगे, मे बी आगे का और भी ज़्यादा अच्छा हो 23, 24, 25 का। लेकिन अभी इन्होंने जो टारगेट रखा हुआ है वो 3 सालों का ही रखा था, 20, 21 और 22 का। मे बी आगे आने वाले सालों में ये अपना टारगेट और इंक्रीज़ करें, क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है यहाँ पे इमिग्रेंट्स की, बहुत सारी जॉब्स पे ज़रूरत है और इनकी इकॉनमी को ज़रूरत है यहाँ पे लोगों की, पॉपुलेशन की और ग्रोथ के लिए। तो मे बी इनके आने वाले सालों में जो है इनका टारगेट और इंक्रीज़ होगा। अब मैं आता हूँ 1 ईयर वर्क परमिट वाली बात पे फिर, कि आपको ज़रूरी नहीं है कि अपनी फील्ड जॉब ही करनी है, आप नॉक बी की कोई भी जॉब पिक कर सकते हो। आपकी स्टडी ख़त्म होने वाली है और आपको एक्सपीरियंस शुरू करना है, तो जब भी आपकी स्टडी ख़त्म होती है आप वर्क परमिट अप्लाई कर देते हो। जब से आपने वर्क परमिट अप्लाई कर दिया तभी से आपका एक्सपीरियंस काउंट होना शुरू हो जाता है। आपका वर्क परमिट आने में 2-3 महीने, 4 महीने भी लग सकते हैं, तो वो सारा टाइम आपका एक्सपीरियंस में काउंट होगा। और जब से आएगा साल तो आपको वो मिलता ही है। तो आप नॉक बी की कोई भी जॉब पिक कर सकते हैं। तो इसमें आप ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर आप पहले ही कहीं पे पार्ट टाइम कर रहे हैं तो वहीं पे आप किसी से बात कर लें कि वो आपको नॉक बी की कोई पोजीशन अगर ऑफर करते हो। बहुत सारे लोग जो रेस्टोरेंट्स में काम कर रहे होते हैं, शेफ़ की पोजीशन जो है वो नॉक बी में आती है। तो अगर आप शेफ़ का या कुक का भी 1 साल का एक्सपीरियंस करते हैं तो आप PR लगा सकते हैं अपनी। आपको सिर्फ अपने आईएल्स पे फोकस करना होगा। तो इस तरीके से भी आप कोई भी जॉब अगर कर रहे हो उसी जॉब पे कंटिन्यू करके उसी को फुल टाइम करके अगर आप PR ले सकते हो तो वो भी इजी है। नहीं तो और बहुत सारी जॉब्स हैं, जैसे यूज़र सपोर्ट टेक्नीशियन की होगी, कस्टमर सर्विस टेक्नीशियन की होगी। तो इस तरीके की जॉब्स हैं जो इजीली मिल जाती हैं नॉक बी की जॉब्स। आपको सिर्फ 1 साल का एक्सपीरियंस पूरा करना है, आपके पास ग्रेजुएशन होगी, अगर मास्टर्स वाले हैं तो उनके पास और भी एक्स्ट्रा पॉइंट्स होंगे। और वैसे भी अब स्कोर लगता नहीं है कि बहुत ज़्यादा हाई जाने वाला है, लेकिन फिर भी जिनके पास ग्रेजुएशन है, मास्टर्स है, उनके पास ऑलरेडी बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं और सिर्फ उनको अपना 1 साल का एक्सपीरियंस चाहिए होता है यहाँ पे कैनेडियन। उसके बाद आप कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास में फ़ाइल लगा सकते हो और उसका स्कोर कोई ज़्यादा हाई जाता नहीं है।
तो इस तरीके से आप अपनी PR का आगे का प्रोसेस चला सकते हो। तो यही थे आपके सवालों के जवाब, यही थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, नीचे कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें और आने वाली वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपके कोई क्वेश्चंस हो तो आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे भी मैसेज कर सकते हैं, मैं आंसर करने की पूरी कोशिश करूँगा। और तब तक के लिए मैं चलता हूँ और मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।